लो जनाब, इस इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ आपको बताने वाला हूँ ना, वो है big players in artificial intelligence. कौन कौन से बिग प्लेयर्स हैं, बड़ी कंपनीज कौन सी हैं जो Artificial Intelligence में ऊपर जा रही हैं, आप बताएंगे? पता तो आपको सभी को है, बताएं फिर ज़रा चैट के अंदर। सबसे बड़ा नाम आपके पास कौन सा आता है? चलें, Google है, Microsoft है, मेटा यानी कि फेसबुक को जो नाम बदला गया वो आपको पता है, Amazon है। Amazon के जंगल नहीं बाय the way, ये Amazon जो वो ड्रॉप शिपिंग और ई कॉमर्स की वेबसाइट है उसकी बात हो रही है। आईबीएम है, इंटेल भी है, Apple भी है, टेस्ला भी है, एनवीडिया भी है, ओपन AI भी है, स्टेबिलिटी AI भी है, and there are many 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 coming these days. और बड़ी बड़ी कंपनियां यहाँ पे बहुत बहुत काम कर रही हैं। और दुनिया में आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों के अंदर काफ़ी AI बेस्ड कंपनीज आ चुकी हैं और AI का दौर दौरा है। मेरे एक उस्ताद कहा करते हैं कि इस एक दहाई के अंदर जिसने Artificial Intelligence में जंप कर लिया वो टॉप प्लेयर्स में आ जाएगा, जिसने ना किया वो नोकिया की तरह गायब हो जाएगा। सो बिलीव मी, ये दहाई यानी कि 2023 चल रहा है, 2030 से पहले पहले अगर आप Artificial Intelligence में एज ए कंपनी चले जाते हैं then you can survive, otherwise जो नोकिया का हाल हुआ है आपको भी पता है। सो Google क्या कर रही है, बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट लेके आ रही है। जैसे उसने बार्ड बनाया, तो Google का पाम का एक रोबोट है, इसी तरीके से फोटोज़ के अंदर है, ट्रांसलेट कर रही है, Google का ट्रांसलेट है, Google का सर्च इंजन है। There are many applications of artificial intelligence in Google. Microsoft क्या कर रही है, बिंग AI, और रिसेंटली इन्होंने Microsoft को पायलट को लॉन्च किया है। गिटहब को पायलट पहले से था, Microsoft को पायलट क्या है Google पे सर्च ज़रूर कीजिएगा। Microsoft को पायलट इस वक्त दुनिया में छाया हुआ है। ये पिछले कुछ दिन पहले उन्होंने लॉन्च किया इसको, गालिबन ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर या उससे ले, लेटर ऑन इन्होंने इसको फ्री में लोगों को दिया। फ्री में मीन्स जिनके पास विंडोज़ हैं उनको दिया विंडो इलेवन के ऊपर। और वो को पायलट क्या है कि आपका जीपीटी एल्गोरिथम एक ही जगह पे विंडोज़ के अंदर सारे टास्क आपको परफॉर्म करके दे रहा है। एंड सिमिलरली हेल्थ केयर के अंदर बॉट सर्विसेज, एक्सबॉक्स गेमिंग के अंदर, फिर गिटहब पूरी की पूरी इनकी ऑन है। अगर गिटहब आपने वेबसाइट देखी है तो उनकी रिपोजिटरी और कोलैबोरेशन इनके पास हैवी किस्म की है, ठीक है। तो हो क्या रहा है, फेसबुक यानी कि मेटा जो है उनका भी मॉडल आ चुका है जिसको लेमा टू बोलते हैं अगर आपको नहीं पता, और पाई टॉर्च भी इनकी है। Google का टेंसर फ्लो है, इनकी पाई टॉर्च है जिसके ऊपर हम बात भी करेंगे। और ये सोशल मीडिया के डेटा के बेस पे इस वक्त फेसबुक बहुत बड़ा जियांट है, आपको भी पता है। व्हाट्सएप इनके पास है, मेटा मेटा की बात कर रहा हूँ, व्हाट्सएप इनके पास है, फेसबुक इनके पास है, जो नया इन्होंने थ्रेड्स लॉन्च किया वो इनके पास है, फिर इंस्टाग्राम इनके पास है। ये चार बड़ी कंपनियां जो सोशल मीडिया का बहुत बड़ा चंक रखती हैं, ये सारी की सारी इनके पास हैं। तो सोशल मीडिया से रेलेवेंट जितने भी मॉडल्स होंगे, लैंग्वेज ट्रांसलेशन होगी, फेशियल रिकग्निशन होगा, एड्स वगैरह होंगी, पर्सनल प्रसीजन एडवर्टीजमेंट होगी, वो सारी की सारी मेटा जो है वो इस वक्त लीड कर सकता है if they can work on improving their Llama two framework, ठीक है। इसी तरीके से Amazon है, Amazon के पास इतना डेटा आ चुका है कि वो AI को रिकमेंडेशन सिस्टम, अलेक्सा के अंदर, वेयर हाउस रोबोट्स के अंदर, सप्लाई चेन मैनेजमेंट के अंदर अपनी बड़ी बड़ी सर्विसेज दे सकता है। And then they actually provide cloud computer, यानी कि आप अपने कंप्यूटर को यूज़ ना करो, Amazon को पैसे दो कि यार जो आपका कंप्यूटर सिस्टम है ना उसी के अंदर मेरा ये इतना सा डेटा रख लो, या उसी के अंदर मेरी ये ऐप रख लो और वहाँ से मैं चलाऊँगा। तो Amazon का पूरा क्लाउड सर्विसेज सिस्टम भी है जिसको हम Amazon वेब सर्विसेज बोलते हैं, ए डब्ल्यू एस। अगर आप उस पर जाएंगे तो आपको पता चलेगा एक्चुअली जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं उनकी जो होस्टिंग है या उनकी एप्लीकेशन है वो सारी की सारी या तो Amazon के पास है या Microsoft एज़ोर के पास है। बेसिकली ज़्यादातर Amazon के डेटाबेसेस में है, Google में भी हो सकते हैं लेकिन Amazon पे ज़्यादा है। इसी तरह आई बी एम है जिन्होंने पाइनियर किया था AI रिसर्च को। मैं एक लेक्चर आपको रिकॉर्ड करके अपलोड कर दूंगा हिस्ट्री ऑफ AI पे, इसके बिल्कुल बाद में, तो उसके अंदर आप देखेंगे कि आई बी एम ने स्टार्ट किया था बेसिकली Artificial Intelligence को। फिर इंटेल है, इंटेल के पास डिफरेंट किस्म के AI हार्डवेयर्स हैं और क्योंकि ये सॉफ्ट प्रोसेसर्स बनाते हैं, लैपटॉप्स की टेक्नोलॉजी के अंदर आते हैं, तो इनको भी आप अपग्रेड करना है ख़ुद को। Apple ने रिसेंटली इस वॉइस असिस्टेंट, मैं इसका नाम इस वजह से नहीं ले रहा, मेरी बोलने लग जाती है यहाँ पे सिस्टम के अंदर। सो कंप्यूटर विजन को, फोटो ऐप को, कैमरा को, face ID and there are many other algorithms. और एक नई न्यूज़ आपको दे दूँ, लीक्स है, Apple जो है इसी एक एल्गोरिथम के अंदर जीपीटी एल्गोरिथम्स को इनकॉर्पोरेट करने वाला है and they are working on artificial intelligence, यानी कि चैटबॉट और प्रॉम्प्टिंग के थ्रू आपको सारा का सारा फ़ोन के अंदर मिलेगा। देन आपका टेस्ला है, ऑटो पायलट वगैरह, फिर इनवीडिया आ जाती है। टेस्ला के बारे में तो आपको पता होगा ना यार, वो मजदूर मिस्त्री जब बेचारे काम कर रहे होते हैं तो वो जिसके अंदर वो सारा का सीमेंट मिक्स करते हैं, तसला, नहीं समझ आई? बाय द वे ये वो वाला तसला नहीं है, दिस इज़ टेस्ला, ये एक ऑटोनॉमस ड्राइविंग कार है और ये पावर्ड बाय AI है। आपने सिर्फ कमांड्स देनी होती हैं कि यहाँ पे जाना, यहाँ पे जाना, यहाँ पे जाना, and it will turn on and then keep you there. Nvidia क्या है, ये ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि जी पी यूज़ वगैरह सेल करते हैं and then they can train AI model. अगर एनवीडिया जी पी यू ना बनाए ना, रिसेंटली इनका एक एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड था जो इतना शॉर्ट हो गया कि कंपनीज ने रिक्वेस्ट की कि इसी एक स्पेसिफिक ग्राफिक कार्ड को ल-, मतलब काफ़ी नंबर्स में बनाओ। रीज़न क्या है कि Artificial Intelligence के लिए you need highly computing power, मतलब कंप्यूटिंग सिस्टम आपको चाहिए, बड़े बड़े पीसीज आपको चाहिए, बहुत बड़े बड़े कंप्यूटर चाहिए। उनके अंदर ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट के लिए इस वक्त जो सबसे बड़ा जायंट है, सबसे बड़ी कंपनी है, वो है एनवीडिया। तो एनवीडिया अगर ग्राफिक कार्ड ना दे किसी को तो वो कंपनी कैसे अपना मॉडल ट्रेन करेगी? इसी वजह से एनवीडिया इस वक्त कंपनीज को अपना जो ग्राफिक कार्ड्स परफॉर्म दे रहा है उसकी बेस पे basically it can control AI development in future.
फिर ओपन AI है, चैट जीपीटी जिनका है, विस्पर AI मॉडल इनका आ गया बड़ा ज़बरदस्त। मैं बोल रहा हूँ मेरी सारी की सारी कैप्शंस में चीज़ें कन्वर्ट हो जाएंगी। इसी तरीके से इसका ओपन AI यानी कि चैट जीपीटी इनका है। फिर इनका there are many other models, मैं उसके बारे में अभी बात नहीं करने वाला। We will see when we are going to do this prompt engineering. Stability AI आपको पता होगा, स्टेबल डिफ्यूजन और मॉडल्स हैं इनके, बेलुगा वन, बेलुगा टू, और इसी तरीके से डिफरेंट अदर भी मॉडल्स हैं इनके। और ये मॉडल्स क्या करते हैं, आपको फ्री में तस्वीर बना के देते हैं from prompting towards image development. इस तरह मिड जर्नी भी है, इस तरह there are many out there, मैं नाम नहीं ले सकता। So there are many things जो AI में इस वक्त टॉप नॉच पे जा रही हैं। अब हमने क्या करना है, हमने ये नोटबुक जो बनाई हुई है ना, इसके ऊपर लिखते जाना है। फॉर एग्जांपल अभी एक अगली असाइनमेंट जो मैं आपको देने वाला हूँ, that is related to large language models. आपने लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स होते क्या हैं इसके बारे में देख के आना है, और साथ में ये देखना है कौन सी कंपनी का कौन सा लार्ज लैंग्वेज मॉडल है और उसकी क्या क्या स्पेसिफिसिटीज़ हैं, यानी कि कितने टोकन्स देता है वो, फ्री में है नहीं है, पेमेंट कितनी देनी पड़ती है, and how you can access those large language models. That is your assignment. आपने इस असाइनमेंट को इसी वीडियो के नीचे कमेंट करना है when you finish that assignment. और जब मैं असाइनमेंट देता हूँ फ़ौरन से करने ना बैठ जाया करें, थोड़ा सा सांस लिया करें, लेक्चर को सुना करें, फिर उसके बाद असाइनमेंट को किया करें। और ये assignment can actually change your perception about large language model. ठीक हो गया जी।